फल या सबजी को काटने के लिए बेस्ट चोपर की चरूरत पड़ती है आज ए वीडियो में बेस्ट चोपर के बारे में बात करेंगे ए वीडियो नोलेज के लिए है वीडियो पैड प्रमोसन नहीं है वीडियो सरु करने से पिले वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए चैनल में पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नमस्कार दोस्तों मैं हूँ महेस और आप देख रहे है प्रोड़क्ट गाइड ये चोपर पिंजन कमपनी का है जिसकी बोड़ी ग्रीन कलर में ABS प्लास्टिक से बनी है चोपर का वज़न एप्रोक्स 250 ग्राम है चोपर की केपिशिटी की बात करें तो 400 ml तक का भी चोपर मिलता है 650 ml तक का भी चोपर मिलता है और 900 ml तक का भी चोपर मिलता है तीनो चोपर की लिंक वीडियो डिक्षिजन में दी रखिए वहाँ से आप ओनलाइन पर्चेस कर सकते हो अब बात कर लेते हैं चोपर के साथ ब्लेड मिलती है उसके बारे में 400 ml और 650 ml तक का जो चोपर है उसमें 3 स्टेनलेस टिल से बनी हुई ब्लेड मिलती है लेकिन 900 ml तक का जो चोपर है उसमें स्टेनलेस टिल से बनी हुई 5 ब्लेड मिलती है साथी साथ वीपिंग ब्लेड भी मिलती है जिसका इस्तमाल लिक्वीड बनाने में किये जाते है एवाले चोपर की मदद से आप कोई भी फॉल या सबजी को चोप कर सकते हो काजू बदाम के बीज मकपलिक के बीज को भी चोप कर सकते हो या कोई भी मसाले को चोप करना चाते हो तो ओ आसानी से कर सकते हो चोपर को चलाने के लिए बिजली की जरूरत नहीं है आप हाथ से ही चोपर को आसानी से चला सकते हो फल या सबजी को काट कर चोपर के बावल में डालना है उसके बाद चोपर को लोक कर देना है और हाथ से ही दाग को दिरे दिरे खीचना है बस कुछी मिनिटों में फल या सबजी अच्छी तरह से चोप हो जाएंगे 900 ml तक के चोपर में स्टेनले स्टिल की ब्लेड के साथ विपिंग ब्लेड भी मिलती है जिसकी मदद से आप OEP लिक्वीड बना सकते हो चोपर को आप पानी डिटरजन या मुलायम कपड़े से आसानी से साप कर सकते हो चोपर को परचेस करने के लिए लिंक वीडियो डिक्वीशन में दी रखिए वहां से आप उनलाइन परचेस कर सकेंगे आई ओप के एवाले वीडियो काफी पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई उसे लाइक और शेर कर दीजिए चेनल में पहली बार हो तो चेनल को सब्सक्राइब कर दीजिए हम मिलेंगे एक नई टोपिक के साथ एक नई वीडियो में तब तक के लिए जय हीन वंद मात्रम